खबरों में आगे बढ़ेंगे। थोड़ी देर में बीजेपी पदाधिकारियों की बैठक होने वाली है। बता दें, दिल्ली के एनडीएमसी कन्वेंशन सेंटर में ये बैठक की जाएगी। पीएम मोदी पदाधिकारियों को संबोधित भी करेंगे। सभी प्रदेश अध्यक्ष, प्रभारी और संगठन मंत्री होंगे शामिल। संसदीय बोर्ड के सदस्य भी इस बैठक में मौजूद रहेंगे। तो बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं, जहां पर दिल्ली के एनडीएमसी कन्वेंशन सेंटर में आज बैठक होने जा रही है। बीजेपी के पदाधिकारियों की ये बैठक है। पीएम मोदी सभी पदाधिकारियों को इस बैठक से संबोधित करेंगे। सभी प्रदेश अध्यक्ष, प्रभारी भी इस बैठक में मौजूद रहेंगे। संसदीय बोर्ड के सदस्य भी बैठक में मौजूद रहेंगे। बड़ी और अहम जानकारी आपको बता रहे हैं, जहां पर बीजेपी पदाधिकारियों की आज बैठक होनी है। थोड़ी देर में बीजेपी पदाधिकारियों की बैठक शुरू हो जाएगी। बता दें, दिल्ली के एनडीएमसी कन्वेंशन सेंटर में ये बैठक होना है और पीएम मोदी इस बैठक को संबोधित करेंगे। बीजेपी के कई पदाधिकारी इस बैठक में शामिल रहेंगे। सभी प्रदेश अध्यक्ष, प्रभारी और संगठन मंत्री इस बैठक में शामिल होंगे और पीएम मोदी उन्हें संबोधित करेंगे। संसदीय बोर्ड के सदस्य भी बैठक में मौजूद रहेंगे और कई अहम विषयों विषयों पर चर्चा भी की जाएगी। बड़ी और अहम जानकारी आपको बता रहे हैं, जहां पर किसानों के मुद्दे पर भी हो सकता है कि आज चर्चा की जा सके। दिल्ली के एनडीएमसी कन्वेंशन सेंटर में बैठक का आयोजन किया गया। बता दें, संसदीय बोर्ड के सदस्य की बैठक में मौजूद रहेंगे। बड़ी जानकारी से आपको रूबरू करा रहे हैं। थोड़ी देर में बीजेपी पदाधिकारियों की बैठक होनी है। ऐसे में कई अहम मुद्दों पर आज चर्चा की जा सकती है। पीएम मोदी सभी पदाधिकारियों को संबोधित करेंगे। थोड़ी देर में ये बैठक शुरू हो जाएगी। पीएम मोदी पदाधिकारियों को संबोधित करेंगे। पीएम narendra Modi आज बीजेपी के राष्ट्रीय पदाधिकारियों के साथ बैठक करेंगे। बैठक को संबोधित करने वाले वाले हैं पीएम मोदी। दिल्ली के एनडीएमसी कन्वेंशन सेंटर में यह बैठक सुबह 10 बजे से लेकर शाम के 4 बजे तक चलेगी। बता दें, बीजेपी के राष्ट्रीय पदाधिकारियों की बैठक की अध्यक्षता JP Nadda करेंगे। इसके साथ ही बैठक ऐसे व्यक्त बैठक ऐसे वक्त में होने जा रहा है जब अगले कुछ ही महीनों में देश में बंगाल, असम, केरल, तमिलनाडु और पुडुचेरी में विधानसभा चुनाव होने हैं। साथ ही केंद्र कृषि कानूनों के विरोध में किसानों का आंदोलन चल रहा है, जिसको लेकर किसान संगठन सरकार पर निशाना साध रहे हैं। विपक्षी पार्टियां भी इस मामले पर सड़क से लेकर संसद तक सरकार को घेर रही हैं। ऐसे में बीजेपी की यह बैठक कई मायनों में अहम मानी जा रही है।